हाल मार रहे हैं उसमें किंद सरकार का फैसला बेशा कराहत पहुंचाने वाला है एक बार फिर से आपको बता दें कि लगातार सब्जियों के दाम बढ़ते जा रहे हैं और मुंबई का भी कुछ ऐसा ही हाल है मुंबई में भी जो सब्जियां कभी 20 रुपे 40 रुपे कीलो मिलती थी आज उनके दाम 80 और 100 पार कर गए हैं तो सोची ए लोगों के जेबु पर कितना बोज उन पर पढ़ रहा होगा किस तरीके की तकलीफों का सामना उनको करना पढ़ रहा होगा अब लोग सोच रहे हैं कि आखिर कौन सी सब्जी खाएं जो उनके बजट में फिट बैट जाए और ऐसी कोई भी सब्जी इस वक्त नहीं है जो उनके बजट में फिट बैट जाए प्यास ट्रमाटर ये ऐसी सब्जियां हैं जिनके बिना शायद सब्जी बनाना बेहद मुश्किल हो सकता है और मुंबई की सब्जी मंडी का क्या हाल है वो एक बार आपको दिखाते हैं तो मुंबई में भी लगातार त़क्व勝ो का सामना कर रहे हैं लोग क्योंकि वहां पर भी सब्जी मंडी हों में हाल बेहाल है लोगों का सब्जी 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 से जोड़ चुके हैं अब इशेक क्या स्किती है इस वक्त क्या भाव वहां पर सब्जी ओंके हैं और किस तरीके से लोग इन भावों का सामना करना पड़ रहा है उनको क्योंकि बजट जो है वो बिगड़ता हुआ दिख रहा है पिल्कुल मैं कांदीवली राके में हूँ शिवानी यहां पर सब्जी मंडी में हूँ यहां पर यह बेसिकली रीटेल सब्जी मंडी है जहां से लोग लेकर जाते हैं अपने घरों के लिए लेकिन जिस तरीके से बजट पहले था वो फिलहाल बिगड़ता हुआ नजर आ रहा तो आध हके में पहले सीधे इसके राधा था अभी एक अपत में नधा है जिए है अईसा हो गया ऑडá नहीं लेता हुआ तरफ टमाटर किलो मेन फर्टी किलो मिकलों पहले तो लेके चला जाता ही तो मेन्य थरीक टिस तर्माटर किलों मेंड़ता चला जाता है कि यहाँ पर जो कस्टमर्स पहले ज़्यादा सब्जिया लेता था लेकिन अब उसका बजट बिगड़ता हुँ नजर आ रहा है और खास करके ऐसे समय में जब दाम लगातार बढ़ रहे हैं लोग कम से कम सब्जिया लेकर जा रहे हैं जी विल्कुल और लोगों को कई सारी दिकतूं का सामना करना पड़ रहा है लेकिन देश की और अन्य सब्जी मंडियू का क्या हाल है वो भी आपको दिखाते हैं किस तरीके से लोग परिशान हैं देखें तो यानि की लगातार लोग परिशान हो रहे हैं सब्जियू के रेट लगातार बढ़ते जा रहे हैं और इसका सीधा असर उनकी जेबू पर पढ़ रहा है लोग अपना एक बजट लेकर चलते हैं लेकिन इस वक्त लोगों के घर का बजट कीचन का बजट खासतोर पर डग सब्जी मंडी लेकिन उसमें जो सब्जीओं की संख्या है वो अब बेहत कम हो गई है और भोपाल से मनोज शर्मा इस वक्त हमारे साथ लाइफ जुड़ गए है मनोज क्या स्तिती है इस वक्त भोपाल में कहां पर आप मौजूद है और एक बार तस्वीरें दिखाई अगर बार कह रहे थे कि कैसे आए क्योंकि अधाम ऐसे बढ़े हुए हैं क्योंकि जो सामने आपको टमाटर दिखरा एंटेमाटर साथ से ऐसी रूपे किलो तक जा चुका है आलू के दाम जो एक हपते पहले यहां दस पंधर रहों पीक रहा था वो 25 रूपे क्लों पे गया है दन तो साथ रूपे किलो दनियापत्ती 200 रूपे किलो आपके घर का बजट कैसे चलेगा सर यह तो नहीं चल पाएगा क्योंकि इतनी महंगा ही है साथ मैं आप देख रहे हैं कि आने वाले टाइम में मुझे लगता है कि और कुछ जादा ही महंगा ही हो जाएगी टामाटर पहले 20 रूपे किलो था लेकिन अब आज देख लीजे 60 रूपे किलो से उपर 80 रूपे किलो पहुंच गया है कि अब देर बाद आपके ग्रहागा है कि मैं आपके गंड़े से ग्राइक ने आते हैं आप पूछके चले जाते इस गलत फिमी में ना रहे हैं कि दुकानदार मनाफा जादा कमा रहा है दुकानदार बी रह रहा है मतलब आपके लिए तो आमदनी कम होगी दिनकी पुंजी किौुकि जो माल आते उसका पुझी आनी पारे कि महेंगाई की वजह ने अपना बज़ेट जो है शेमानी वो दो कलो आerves लेके लोट रहा है। वेल्कुल तो इस बड़ती महेंगाई ने हर किसी का बज़ेक्त बिगाड के रख दिया है और देश के कई राजियों में DAP खाद की कमी से किसानों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है दो दिनों में मध्यप्रदेश और राजिस्थान के कई ऐसे शहर है जहां से तस्वीरे सामने आई हैं जिनमें दावा किया गया है कि खाद की कमी से किसानों की परिशानी बढ़ रही है सामने आई तस्वीरों में खाद वित्रन केंद्रों पर किसानों की लंबी-लंबी लाईने देखी जा रही है कई जगों पर पुलिस ने लाटी अब भान जी तो कई जगों पर किसानों में आपस ही जड़प होती हुई नसर आई ये तीन तस्वीर आप देखिए राजिस्थान मध्धिप्रदेश की जहां पर किस तरीके से लंबी-लंबी कतारों में ये किसान खड़े होने को मजबूर है क्योंकि खाद की कमी है और ऐसे में घंटो लाइन में लगने के बावजूद खाद इन्हें नहीं मिल पा रहा है इसमें पोलिस किसानों के उपर लाठियां भांजती हुई दिख रही है बताया ये गया है कि केलारस मंडी में खाद बाटने की दौरान किसानों की भारी भीड जमा हो गई और वहां लंबी लाइन लग गई काफी देर तक खाद नहीं मिलने के बाद किसान हंगामा करने लगे और वहां भगदर मच गई किसानों के हंगामे को रोकनी के लिए पोलिस ने जम कर लाठियां बरसाई इससे पहले भी इसी मंडी में दो बार खाद के लिए हंगामा हो चुका है और ये तीसरी बार हंगामा होता हुआ, देखिए किस तरीके से मंडी में अप्रात अप्री का माखौल मचा, हालकि इस घीड को काबू करने के लिए पोलिस को लाठी चलानी पड़ी, लाठीयां बरसानी पड़ी और उसके बाद ये पूरा का पूरा मामला शान्त हुआ खाद की कमी के चलते, लगातार किसानों की मुश्किले बढ़ती हुई नजर आ रही है, पहले बेमौसम बारेश और फिर दुछली का संकट गहराया, और ऐसे में अब खाद की किनत इतनी जादा है, कि खाद वितरन केंद्रों के बाद ये लंबी-लंबी लाइन जो आप देख और इस वक्त दो सेयोगी हमाईसाथ मौजूद है, भोपाल से मनोज शर्मा मौजूद है, जैपूर से भवाणी हमाईसायोगी मौजूद है, सबसे पहले भोपाल का रुख कर लेते हैं, मनोज क्या तस्वीरे है केंद्र की, क्या वाकि इसी तरीकी का माखौल बना हुआ है एक खात का संकर इतना जादा घेराता हुआ नजर आ रहा है कि अब आपसी लड़ाई भी होने शुरू हो चुकी है। पांच दिनों के अंदर मुरेना में, सबलगर में, जो की शोपिर जिला है, ये भी राजिस्तान से लगा जिला है, मुरेना, सबलगर और केलारस तीन जगह पर लगातार है से हालाद बने और बद्रदेश की दूसरी जगह सो भी ऐसी रिपोर्ट आई कि खात के लिए, जो लाइनों में लंबा लगना पड़ा, बड़ी तादाद में भीड जमा हो गई, और जिसे कहते हैं कि जितनी तादाद में खात होनी चाहिए, जब उसकी आप पूर्ती नहीं हुई, तो हालात कानून व्यास्ता के बन गया, और ये तस्वीर है,